Back to my channel. आज के वीडियो में हम डिस्कस करेंगे यूनिट फोर Nutritional Needs. हम डिस्कस करें foundation of nursing vol.2 unit one two three uploaded है चैनल पर। अगर आपने उस वीडियो को नहीं देखा तो प्लीज़ पहले उस वीडियो को देखिए, अपने डाउट्स को क्लियर कर लीजिए। आज के वीडियो में हम डिस्कस करेंगे यूनिट फोर Nutritional Needs. हम डिस्कस करते हैं according to the syllabus. Syllabus में सबसे पहले कुछ पॉइंट्स मेंशन है कि इम्पोर्टेंस क्या न्यूट्रिशनल नीड का, फैक्टर्स क्या अफेक्ट करते हैं, साथ ही साथ रिव्यू है स्पेशल डाइट्स का, थेरापेटिक डाइट का, केयर है पेशेंट के जिसको डिस्फेजिया मतलब कि डिफिकल्टी इन सॉलोइंग, एनोरेक्सिया मतलब कि लॉस ऑफ एपेटाइट, नोजिया जो अनप्लीजेंट, आप अनप्लीजेंट फीलिंग होती है, वॉमिटिंग जिसमें स्टमक कंटेंट आपका क्या करता है, एक्सपेल आउट करता है। साथ ही साथ हम डिस्कस करेंगे Nutritional Needs के principle, equipments, procedure, indication, oral, enteral और पेरेंट्रल। अगर मैं बात करूँ कुछ बेसिक पॉइंट्स की जो हम स्टार्टिंग में डिस्कस कर लेते हैं जिससे आपको आगे चैप्टर में कोई प्रॉब्लम ना हो। एक पॉइंट इसमें मेंशन है रिव्यू स्पेशल डाइट। तो स्पेशल डाइट की अगर मैं बात करूँ तो वो थ्री टाइप्स की होती है। सबसे पहले solid diet, liquid diet, soft diet. Solid diet का मतलब होते हैं ऐसे खाने वाले पदार्थ जो आपके सॉलिड के, सॉलिड मटेरियल के हों। सॉलिड मटेरियल, सॉलिड मैटर मतलब कि जैसे सॉलिड लिक्विड गैस हम लोग पढ़ते हैं उस टाइप से सॉलिड का है। इतना सॉलिड नहीं कि वैसा सॉलिड आपको नहीं समझना है जो ब्रेक ना कर पाए आपके टीथ या फिर उसको प्रॉब्लम हो, वैसे सॉलिड नहीं, सॉलिड उनका मैटर हो। सॉलिड डाइट में आपका एग्जाम्पल रहेगा फ्रूट्स, वेजिटेबल। लिक्विड डाइट का एक आपका एग्जाम्पल रहेगा जैसे कि वाटरी, जितने भी आपके सूप आ जाएँगे, जूस आ जाएँगे, कोकोनट जूस अलग अलग वाटर में रहता है, तो वो सब चीज़ आपकी आएंगी लिक्विड डाइट में। सॉफ्ट डाइट में आपका आएगा yogurt, mash potato, cottage cheese, jelly. तो ये पॉइंट्स हैं जो डिफरेंस भी हैं और आपको एग्जाम्पल के साथ मैंने बता दिया जिससे आपको कोई प्रॉब्लम आओ। तो solid diet, liquid diet, soft diet मेरे अकॉर्डिंग आपको क्लियर है। एक और बहुत बड़ा डाउट है जो इंटरल और पेरेंट्रल में डिफरेंस करता है। मेथड ऑफ फीडिंग की बात करूँ तो आपके दो टाइप्स के होते हैं। आपको स्क्रीन पे पता चल रहा है, इसमें दो टाइप्स मैंने इस-, इसीलिए पेंसिल से लिख दिया जैसे आपको कोई प्रॉब्लम ना हो। एक आपका होता है इंटरल, एक होता है पेरेंट्रल। इंटरल में हम लोग जब पेशेंट को, पेशेंट या पर्सन को फीड कराते हैं फूड, तो वो आपको, आपका कहाँ जाता है, जीआई ट्रैक में मतलब जाता है, मतलब कि गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल ट्रैक में जाता है। और जो आप पेरेंट्रल देते हो वो आप किस में देते हो, वेन में देते हो। पेरेंट्रल का आता है आपका टीपीएन, मतलब कि टोटल पेरेंट्रल न्यूट्रिशन, जिसमें हम लोग सेंट्रल लाइन का यूज़ करते हैं, वो डायरेक्ट वेन्स में आपके न्यूट्रिशन और मेडिकेशंस को देती हैं। और इंटरनल में आपको क्या जाता है, ओरल एनजी ट्यूब, जितने भी आपके, अ, आते हैं जैसे कि गैस्ट्रोटोमी, जे-, अ, जेजुनोटोमी, तो ये सब आपके इंटरनल में आते हैं। ये बेसिक पॉइंट है जो आपको आगे कंफ्यूजन क्रिएट करते हैं, इसीलिए मैंने इनको स्टार्टिंग में क्लियर कर दिया। अगर कोई भी डाउट आपको इस यूनिट में हो तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में मेंशन करिएगा, अपने डाउट्स को जल्द से जल्द क्लियर करिएगा। अब हम स्टार्ट करते हैं न्यूट्रिशनल नीड यूनिट को।
Foundation of nursing में अगर आपको कोई भी यूनिट है तो सबसे पहले आपको डेफिनेशन या उसके मीनिंग पता होनी चाहिए। हम स्टार्ट करते हैं न्यूट्रिशन और हेल्थ की डेफिनेशन से। हेल्थ की तो बेसिक सी डेफिनेशन है डब्ल्यू एच ओ के द्वारा जो हम लोग डिस्कस कर चुके हैं हमारे सब्जेक्ट न्यूट्रिशन में। सेम एज न्यूट्रिशन की भी डेफिनेशन आपको लर्न होगी आपके न्यूट्रिशन यूनिट वन की, जिसमें हम लोगों ने डिस्कस करा था इंट्रोडक्शन टू न्यूट्रिशन। तो आप वो डेफिनेशन को भी लिख सकते हैं क्योंकि वो एक ऑथर बाई है। न्यूट्रिशन और हेल्थ का मतलब आपको पता है कि न्यूट्रिएंट न्यूट्रिशन में एक ऐसे न्यूट्रिएंट्स होते हैं जो आपके फूड में पाए जाते हैं जो आपकी बॉडी के लिए इंपॉर्टेंट होते हैं। क्यों? क्योंकि वो एक इंपॉर्टेंट फंक्शन या फिर वाइटल रोल प्ले करते हैं, आपकी बॉडी को प्रोवाइड करते हैं proteins, lipids, vitamins, minerals etcetera. हम डिस्कस करते हैं फंक्शन ऑफ फूड। वैसे तो फंक्शन ऑफ फूड की अगर मैं बात करूँ तो ये भी चीज़ आप न्यूट्रिशन में डिस्कस कर चुके हैं, बट फाउंडेशन में इसको डिवाइड कर दिया। डिवाइड करा है इसको थ्री में। सबसे पहले इसमें फिजियोलॉजिकल फंक्शन, नेक्स्ट आपका है सोशल फंक्शन, नेक्स्ट आपका है साइकोलॉजिकल। मतलब कि जो भी आप खाना खा रहे, खाने से आपके क्या अफेक्ट करता है बॉडी पे, वो आपका आ जाएगा फिजियोलॉजिकल। क्या आपका वर्क करता है सोशल इवेंट पे, वो आपका आ जाएगा सोशल फंक्शन पे। नेक्स्ट आपका क्या वर्क करता है साइकोलॉजिकल, मतलब माइंड पे। अगर मैं बात करूँ कोई भी आप फूड या न्यूट्रिएंट्स लेते हो तो इससे आपकी बॉडी को क्या मिलता है, एनर्जी मिलती है। पहले पॉइंट में आपको एनर्जी के बारे में बताया गया है, दूसरे पॉइंट में आपको बताया गया है जिससे आप अपनी बॉडी में रिपेयरमेंट और मेंटेन कर पाते हो सेकेंड पॉइंट में। थर्ड पॉइंट में आपको क्या है, रेगुलेट कर पाते हो आपकी बॉडी प्रोसेस को, जैसे कि इंपॉर्टेंट रोल प्ले होता है आपका बॉडी प्रोसेस में, such as circulation of food. Next आपका है सोशल फंक्शन। अगर मैं बात करूँ सोशल फंक्शन की तो ये फूड सर्व करता है टुगेदर्स में, जैसे कि टेम्पल, गुरुद्वारा, ये सब, ये सारी जगह पे क्या होता है, फूड को सर्व करा जाता है। बर्थडे, मैरिज, ये सारे सोशल इवेंट्स हैं जिसपे सेलिब्रेशन के वक्त भी क्या होता है, फूड को सर्व करते हैं। Males are given more and better food due to higher status in the society. ये एक फैक्ट है और ऐसा सोशल फंक्शन में माना जाता है, तो मैंने आपको बता दिया है। जो फूड हम लोग प्लान करते हैं वो मस्ट भी होलसम होता है और इंजॉयबल होते हैं। ये आपके कुछ पॉइंट्स हैं सोशल फंक्शन के। नेक्स्ट हम डिस्कस करते हैं साइकोलॉजिकल। अगर मैं बात करूँ साइकोलॉजिकल, जो आपके इमोशनल नीड्स को हेल्पफुल करते हैं, आपके माइंड के लिए हेल्पफुल है, वो आपके आते हैं साइकोलॉजिकल में, जो कि आपके ट्रेडिशनल हैबिट के करेक्टराइज्ड होते हैं सर्टेन फूड्स, जो कि पर्सन को प्लीजेंट या फिर कल्चर डिस्टेस्टफुल थोस पे अदर करते हैं। ये सारे पॉइंट्स आपके किसके हैं, साइकोलॉजिकल फंक्शन के हैं। नेक्स्ट टॉपिक हम डिस्कस करेंगे न्यूट्रिशनल असेसमेंट। न्यूट्रिशनल असेसमेंट का मतलब होता है, असेसमेंट का मतलब आपको क्लियर होगा कि हम डेटा को कलेक्ट करते हैं। न्यूट्रिशनल असेसमेंट का मतलब है कि अब हम न्यूट्रिशन मतलब न्यूट्रिएंट के डेटा को कलेक्ट करेंगे। अब आप किसी भी मतलब पर्सन में करोगे तो आप दो तरीके से कर सकते हो। एक तो उसके वेट से, एक होता है एंथ्रोपोमेट्रिक असेसमेंट। ये एंथ्रोपोमेट्रिक असेसमेंट में भी हम लोग यूज करते हैं। ये आपका वेट और एज के अकॉर्डिंग होता है। जैसे कि आप इसमें देख रहे हो वेट अगर 90 परसेंट से ज़्यादा वेट है एज में तो ये नॉर्मल है। अगर 76 टू 90 परसेंट है वेट फॉर एज तो ये है grade one malnutrition. Grade two malnutrition में 61 से कम और 75 परसेंट से ज़्यादा, मोर देन 60 परसेंट एज में आपको ग्रेड थ्री माल न्यूट्रिशन है। तो ये एक नॉर्मल बेसिस डेटा है जिससे आपको हेल्प मिलेगी आपके जो भी वाइवा क्वेश्चंस होंगे या फिर एमसीक्यू होंगे उसमें, क्योंकि एंथ्रोपोमेट्रिक असेसमेंट हम डिस्कस कर चुके हैं अपने न्यूट्रिशन में भी। अगर आपने न्यूट्रिशन की वीडियो देखी हो तो आपको क्लियर होगा कि एंथ्रोपोमेट्रिक असेसमेंट कैसे करते हैं, हमने उसको डिटेल में डिस्कस करा है। नेक्स्ट टॉपिक हम डिस्कस करेंगे care of patient with dysphagia. Dysphagia का मतलब होता है डिफिकल्टी इन सॉल्विंग। ऐसे पेशेंट जो सॉल्व नहीं कर पा रहे फूड को, वाटर को, उन पेशेंट की आपको कैसे केयर करनी है। अगर मैं बात करूँ वो कुछ सॉल्व नहीं कर पा रहे, उनका क्या कारण हो सकता है? उनके ओसोफेगस में अल्सर्स हो सकते हैं, उनके माउथ कैंसर हो सकता है, माउथ में कोई अल्सर हो सकता है, कोई प्रॉब्लम हो सकती है जिसकी वजह से वो क्या कर रहे हैं, सॉल्व नहीं कर पा रहे हैं। तो इसके लिए सबसे पहले आपको क्या करना है, उनकी माउथ केयर को प्रोवाइड करना है, जिससे कि उनको कोई भी इन्फेक्शन इन्फेक्शन हो तो ना फैले। पेशेंट को इनकरेज करना कि वो रेस्ट करे। और सबसे खास बात है कि जो भी उसको मील हो वो न्यूट्रिशन ज़्यादा से ज़्यादा प्रोवाइड करे। अगर वो सॉल्व नहीं कर पा रहे हैं तो उसकी जगह हम यूज़ करेंगे अदर मेथड्स को, जैसे कि हम यूज़ कर सकते हैं एनजी ट्यूब को, हम लोग गैस्ट्रोटॉमी या फिर जे जेजुनोटॉमी का यूज़ कर सकते हैं ऐसे पेशेंट्स में। और ज़्यादातर आपने हॉस्पिटल में देखा होगा तो एनजी ट्यूब फीडिंग का ज़्यादा यूज़ होता है। अगर मैं बात करूँ तो मैंने भी डिस्फेजिया पेशेंट्स में हम एनजी ट्यूब फीडिंग देखी है। ऐसे पेशेंट जिनको हेमिफ्लेजिया है या फिर फ्लेजिया है, क्वाड्रिफ्लेजिया है, या फिर वो स्ट्रोक या कोमा कंडीशंस में, उन कंडीशंस में भी हम लोग ओरल नहीं देते। क्यों? क्योंकि उनको सॉल्व करने में प्रॉब्लम होगी, जिसकी वजह से इन्फेक्शन हो सकता है उनके माउथ में। तो बुक में तो बहुत सारे पॉइंट्स दे रखे हैं और अलग अलग तरीके से दे रखे हैं, जैसे कि आपको क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए। अगर आप डिस्फेजिया का मतलब समझ गए हैं तो आप ईजिली पेशेंट की केयर कर सकते हैं। मेरा मेन फोकस आपको मीनिंग पे है, क्योंकि पॉइंट्स या फाउंडेशन में आप खुद से एड ऑन कर सकते हैं। और यही बात रही प्रोसीजर की, तो प्रोसीजर आप अपने खुद से करिएगा। प्रोसीजर में आपको कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट बॉक्स में मेंशन कर दीजिएगा, मैं प्रोसीजर के आपको अलग वीडियो प्रोवाइड कर दूंगी। नेक्स्ट है केयर ऑफ नेक्स्ट टॉपिक है care of patient with anorexia. Anorexia का मतलब होता है लॉस ऑफ एपेटाइट। ये एक क्रोनिक सीवियर डिसऑर्डर है। ये ज़्यादातर आपको मिलता है मॉर्बिडिटी और मॉर्टेलिटी, मतलब कि डिजीज और डेथ रेट पेशेंट्स में। अब इन ऐसे पेशेंट्स को आपको डील अप करना है तो सबसे पहले आपको उनके असेसमेंट, मतलब उनके न्यूट्रिशनल असेसमेंट को आपको क्या करना है, सबसे पहले असेस करना है। साथ ही साथ उनका क्या रीज़न है जिसके कारण उनको एपेटाइट नहीं है, मतलब उनकी एपेटाइट इतनी वीक क्यों हो रही है। नेक्स्ट आपको उनको हर एक असेसमेंट के बाद में वो चीज़ प्रोवाइड करनी है जो उनके लिए बेनिफिशियल है। मतलब कि ऐसी बहुत सारी डिजीज़ कंडीशन होती है जिसमें सिम्टम्स होते हैं लॉस ऑफ एपेटाइट, तो आप डिजीज़ कंडीशन का पहले पता मतलब चेक करेंगे, एसेस करेंगे, उसके बाद में ऐसी डाइट प्रोवाइड करेंगे जो उनके लिए हेल्पफुल हो, जो उनकी बॉडी को मेंटेन कर सके, रिपेयर कर सके ग्रोथ के लिए। एक डायग्राम है जो एनोरेक्सिया अफेक्ट बता रहा है, मतलब कि अगर आपको कोई भी पेशेंट है जिसको एनोरेक्सिया है तो उसका ब्रेन की बैड मेमोरी हो जाएगी, मसल्स में क्या होगा, पैरालिसिस होंगे, इंटेस्टाइन में कॉन्स्टिपेशन या फिर ब्लॉटिंग होगी, बोन्स में ऑस्टियोपोरोसिस होगा, किडनी एक्यूट किडनी फेलियर्स आपको मिलेंगे, स्किन में आपकी येलो और ड्राई हो जाएगी, आपके जो हेयर्स होंगे वो कैसे हो जाएंगे, थिन और ब्रिटल हो जाएंगे। तो आपको इससे क्लियर होगा कि आपके लिए न्यूट्रिएंट कितना इंपॉर्टेंट है। हम डिस्कस करेंगे role of nurse. Role of nurse loss of appetite के आगे का ही पॉइंट है। सबसे पहले आपको नॉलेज होनी चाहिए कि अंडरस्टैंड करना चाहिए पेशेंट को कि कितना फूड इंटेक हुआ है उस पेशेंट का, डिसऑर्डर कहाँ है, पोटेंशियल ईटिंग में है कि नहीं, वो चीज़ आपको चेक करनी है। उसके बाद में पेशेंट को न्यूट्रिशनल स्टेटस के डिसऑर्डर्स बताने हैं। मॉनिटर करने के बाद उनको जितना भी इंटेक हो ज़्यादा से ज़्यादा इलेक्ट्रोलाइट के बेसिस पे देना है। इनकरेज करना पेशेंट को कि वो मील टाइम्स अपने आ, अपने अकॉर्डिंग इन्हांस करें, और साथ ही साथ कुछ पेशेंट उनको इसलिए प्रिवेंट कर देते हैं क्योंकि उनको वॉमिटिंग होती है खाना खाने के बाद। तो अगर आ, उनको वॉमिटिंग हो रही है तो आप उनसे कहेंगे कि आप एक मील लीजिए, अगर आपको वॉमिटिंग होगी तो हम आपको वॉमिटिंग के लिए मेडिसिन देंगे जिससे आप अपने मील्स को ले सकते हैं। नेक्स्ट आप मॉनिटर करोगे कि एलिमिनेशन कितना, मतलब कि अगर आप इंटेक देख रहे हो तो आप आउटपुट को भी मॉनिटर करोगे, स्किन कंडीशंस को देखोगे, पेशेंट्स की एक्टिविटी को भी देखोगे कि एनोरेक्सिया के बाद उनकी पेशेंट्स की एक्टिविटी डल हो गई थी, लेकिन आपने जो न्यूट्रिएंट्स दिया उससे इंक्रीज हो रही कि नहीं, जो उनका ईटिंग डिसऑर्डर है वो कैसे कम हो रहा है, तो ये सारी चीज़ आ जाएगी आपके रोल ऑफ नर्स में। Care of patient with nausea. Nausea का मतलब क्या होता है? नोजिया एक अनप्लीजेंट फीलिंग है जिसमें वेव लाइक सेंसेशन होता है आपको बैक ऑफ थ्रोट में। अगर इसमें डिफाइनिंग कैरेक्टरिस्टिक्स की बात करूँ तो इसमें नर्सिंग डायग्नोसिस में आपको साइन एंड सिम्टम्स मिलते हैं एलर्जी फूड की वजह से, एक्सेसिव सलाइवेशन की वजह से, इंक्रीज सॉलोइंग या फिर रिपोर्ट ऑफ नोजिया। तो ये सारे आपको साइन एंड सिम्टम्स मिलते हैं नोजिया। एक्सेस कैरेक्टरिस्टिक्स नोजिया के क्या मिलेंगे? सबसे पहले आप हिस्ट्री, ड्यूरेशन, फ्रीक्वेंसी, सीवियरिटी और प्रेसिपिटेटिंग फैक्टर्स, मेडिकेशंस, मेजर्स, ये सारी चीज़ आप क्या करोगे, असेस करोगे, जो कि आपको डिफाइन करेगी कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ नोजिया। इंटरवेंशन, आप क्या क्या पेशेंट में असेस करने के बाद क्या क्या पेशेंट पे इंटरवेंट करेंगे। अगर मैं बात करूँ, आप सबसे पहले उनको स्मॉल डाइट और फ्रिक्वेंट मील्स प्रोवाइड करेंगे जो उनको स्मॉल अमाउंट्स में रहेगा और साथ ही साथ एवरी टू टू थ्री आवर्स पे आप उनको प्रोवाइड करेंगे। आप नॉन स्पाइसी और नॉन फैटी फूड्स का इस्तेमाल करेंगे। अवॉइड करेंगे फूड जिसकी वजह से उनको नोजिया हो पास्ट में। फॉर एग्जांपल किसी को कुछ फूड एलर्जी की वजह से नोजिया फीलिंग रहती तो उस फूड का, का आपको देखना है, मतलब पूछना उनसे हिस्ट्री कलेक्शन में। नेक्स्ट उस फूड को क्या करना है, आपको अवॉइड करना है। इंटरवेंशन में आपको वो फूड्स का ज़्यादा ट्राई करना है जो कि पेशेंट की बॉडी के लिए हेल्पफुल हो, जो कि मेंटेन करते हो उनका जो बॉडी फिटमेंट के लिए मेंटेन करते हो उनकी थेरापेटिक डाइट के पर्पज़ से, तो आप उन चीज़ों का ध्यान देंगे। अगर मैं बात करूँ इंटरवेंशंस की तो ये सारे पॉइंट्स बेसिक से हैं, आप इनको खुद से भी लिख सकते हैं। जैसे कि कभी भी नोजिया फीलिंग आपको होती है तो आप कभी-कभी कोल्ड एप्लीकेशंस का यूज़ करते हैं, या फिर अपने फेवरेट फूड की वजह से होती है उसको अवॉइड करने लगते हैं, ऑयली चीज़ को नहीं खाते हैं। साथ ही साथ उस टाइम पर आप थोड़ा सा जिंजर टी या फिर जिंजर एगले पी लेते हैं। ये एक तरीके से जिन-, जो जिंजर होता है वो आपके हेल्प करते हैं नोजिया फीलिंग को प्रिवेंट करने में। तो आप इंटरवेंशन में वो चीज़ें भी ऐड कर सकते हैं जो होम रेमेडीज़ में यूज़ करा जाता है, जो आप यूज़ करते हैं और या फिर आप जो प्रोसीजर में पढ़ते हैं। तो ऐसे जितना डिफिकल्ट नहीं है, आप खुद से ऐड ऑन कर सकते हैं। नेक्स्ट टॉपिक है care of patient with vomiting. What is vomiting? Vomiting is a complex reflex that is mediated by the vomiting center in the medulla oblongata of the brain. आपको पता है जो ब्रेन में मेडुला ऑब्लोंगेटा एक सेंटर है जो कि आपका किस पे रिफ्लेक्स चेक करता है, वॉमिटिंग का। वॉमिटिंग क्या है, जो आपका गैस्ट्रिक कंटेंट होता है वो माउथ के थ्रू बाहर आ जाता है। इसमें कॉन्ट्रैक्शन होता है एब्डोमिनल मसल्स का। नर्सिंग डायग्नोसिस दैट may arise. अब हम अभी हम लोगों ने नर्सिंग प्रोसेस यूनिट में डिस्कस करा था वॉमिटिंग, तो उस पर आप नर्सिंग डायग्नोसिस कैसे लिख सकते हैं, इसमें पॉइंट्स में मेंशन है, आप इस तरीके से लिख सकते हैं। मैं बता देती हूँ आपको। Fluid volume deficit related to loss of active liquid, imbalance nutrition less than body requirement related to absorption disorder, nausea related to gastric irritation, ineffective tissue perfusion related to hypovolemia, risk for impaired skin integrity related to disruption of metabolic status, anxiety related to changes in health status. तो नर्सिंग डायग्नोसिस आपको इस तरीके से लिखनी होती है। जब आप नर्सिंग केयर प्लान बनाएंगे वॉमिटिंग के लिए तो आप इसमें देख सकते हैं, अ, बुक में बनाया हुआ है। हम लोग नंदा डायग्नोसिस के बेसिस पे बनाते हैं। सबसे पहले हमारा आता है असेसमेंट, डायग्नोसिस, इंटरफेरेंस मतलब हमारा गोल रहता है, planning, intervention, ration and evaluation. Nursing process unit हम डिस्कस कर चुके हैं, unit three nursing process video uploaded है चैनल पर, अगर आपने उसको नहीं देखे तो आप उसको देख लीजिए, अपने डाउट्स को क्लियर कर लीजिए।
नेक्स्ट टॉपिक है थेरापेटिक डाइट। थेरापेटिक डाइट हम लोग डिस्कस करेंगे न्यूट्रिशन में डिटेल में। अगर मैं बात करूँ थेरापेटिक डाइट का एक सिंपल मीन क्या होता है, एक ऐसी डाइट जो आपके थेरेपी पर्पस पे यूज होती है, एक ऐसी वेल बैलेंस्ड डाइट जो आपके न्यूट्रिएंट्स को, आपके बॉडी को मेंटेन करती है। अब आप एक टेबल देख रहे हो जिसमें फिगर है 4.12, उसमें थेरापेटिक डाइट को बहुत ही सिंपली और बहुत ही कम वर्ड में एक्सप्लेन कर रहा है। अगर मैं बात करूँ थेरापेटिक डाइट क्या है, तो ये एक प्लान डाइट होती है जो कि डाइटिशियन के द्वारा प्लान करी जाती है। इसमें मॉडिफिकेशन होता है नॉर्मल डाइट में, मतलब कि जो आप नॉर्मली डाइट लेते हैं उसमें ही थोड़ा सा मॉडिफाई करके उसको थेरापेटिक डाइट बनाते हैं। ये प्रिस्क्राइब्ड वो होती है डॉक्टर के द्वारा या फिर आप कह सकते हैं प्लान होती है डाइटिशियन के द्वारा। इसको आप एज अ सप्लीमेंट यूज़ करते हैं अपने मेडिकल ट्रीटमेंट या सर्जिकल ट्रीटमेंट में। जैसे कोई भी पेशेंट को सर्जरी उसके बाद में उसको स्पाइसी फूड मना हो जाता है, कुछ ऐसे फ्रूट्स मना होते हैं जो कि उसके लिए नहीं हेल्पफुल होते हैं, या फिर आप कह सकते हैं मेडिकल ट्रीटमेंट के पर्पज़ से हम लोग यूज़ करते हैं। जिन पेशेंट्स को डायबिटिक्स है, डायबिटीज़ है, उनमें हम लोग शुगर को रिस्ट्रिक्ट कर देते हैं। जिन पेशेंट को ब्लड प्रेशर है उनमें हम लोग आयोडीन या फिर कह सकते हैं सॉल्ट को रिस्ट्रिक्ट कर देते हैं। तो ये थेरापेटिक डाइट एक तरीके से मेडिकल और सर्जिकल ट्रीटमेंट में आप हेल्प करते हैं। और थेरापेटिक डाइट एक फुल यूनिट है न्यूट्रिशन में और इसको हम बहुत ही डिटेल में पढ़ेंगे। अभी के लिए फाउंडेशन में सिर्फ और सिर्फ अब डेफिनेशन याद रखिएगा, क्योंकि डेफिनेशन फाउंडेशन ऑफ nursing के लिए एक इम्पॉर्टेंट पार्ट है। नेक्स्ट आई क्लीमेंट के बुक में अगर मैं बात करूँ तो बहुत ही सिंपली डायग्राम के थ्रू से वो एक्सप्लेन करते हैं। अब इसमें आप स्क्रीन में देख रहे हो दो एक फिगर बना हुआ है। एक फिगर आपका बताता है मेजर न्यूट्रिएंट्स ऑफ फूड, एक फिगर आपको डिस्क्राइब करता है relationship between nutrition and infection. हम सबसे पहले बात करते हैं मेजर न्यूट्रिएंट ऑफ फूड। आपको पता है आप एक खाने पदार्थ से क्या-क्या ग्रहण कर सकते हैं, तो protein, minerals, water, roughage, vitamin, carbohydrate, fat. आप ऐसे भी कह सकते हैं आप macro mineral, macro minerals, sorry macro nutrients और माइक्रो न्यूट्रिएंट्स भी आप कहाँ से लेते हैं, फूड से लेते हैं, जिसमें आपके ये सारी चीज़ें न्यूट्रिएंट्स आपकी आ जाएंगी। नेक्स्ट क्या relationship between nutrition and infection. अगर मैं बात करूं कोई भी ओवर ईटिंग होता है उसमें इन्फेक्शन रहेगा। साथ ही साथ रिलेशनशिप आप डिस्कस करो तो न्यूट्रिशन जो पेशेंट पे है वो सीवियर इम्यून डिफिशियंसी की वजह से आपको मिलेगा, माल न्यूट्रिशन की वजह से इन्फेक्शियस डिसीज हो सकती है। अगर कोई भी इफेक्ट आए न्यूट्रिशन पे, इसका मतलब वो इफेक्ट इस पे है, इम्यून सिस्टम पे है। न्यूट्रिशन अफेक्ट करता है आपके इमरजेंस ऑफ इन्फेक्शन पे। मतलब क्या है, अगर आप न्यूट्रिएंट ले रहे हो तो आपकी बॉडी फिट है और आपका इम्यून सिस्टम फिट है तो आपको कोई इन्फेक्शन नहीं होगा। अगर आपका डिसबैलेंस है, इम्बैलेंस हो रहा है न्यूट्रिशन में, न्यूट्रिएंट में, इसका मतलब आपका इम्यून सिस्टम वीक है और आपको इन्फेक्शन होने के चांसेस बहुत ही ज़्यादा और बहुत ही जल्दी हैं।
इस डायग्राम में थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स वे में लिख रखा है, बट मैंने आपको सिंपली वे में समझा दिया है। और ये डायग्राम आपको सिर्फ सिर्फ एनालिसिस पर्पस पे, कोई ऐसा इंपॉर्टेंट नहीं है जो एग्जाम पर्पस से हो। नेक्स्ट टॉपिक है hospital diet. Hospital diet three types की होती है। सबसे पहले है फुल डाइट, फिर है सॉफ्ट लाइट डाइट, फिर है ब्लैंड डाइट। फुल डाइट क्या है? ये It is a regular well balanced diet. It is a vegetarian or non-vegetarian. It is for patient who do not need any special modification. Hospital diet में जो सबसे नंबर वन है वो फुल डाइट है। ये एक वेल बैलेंस्ड डाइट होती है। वो डिपेंड करता है पेशेंट वेजिटेरियन है कि नॉन वेजिटेरियन, उस अकॉर्डिंग मिलता है। और इसमें कोई स्पेशल का मॉडिफिकेशन नहीं होता है, एज नॉर्मल रहते हैं जैसे हम लोग डेली पर्पज से लेते हैं वैसे ही आपकी क्या रहेगी, फुल डाइट रहेगी। लेकिन इसमें बैलेंस डाइट रहता है, इसका मतलब न्यूट्रिएंट्स फुल्ली मेजरली प्रेजेंट होंगे। नेक्स्ट है soft soft light diet. Next आपका है सॉफ्ट लाइट डाइट। ये आपको क्या प्रोवाइड करता है, ईजिली डाइजेस्टेबल फूड, जैसे कि आप वो फूड जो कि आपको ज़्यादा ना च्विक करना हो, जिसमें फाइबर या फिर सीजनिंग ना हो। आप इसमें लाइट फूड एड ऑन कर सकते हैं, जैसे कि आपका सिंपली आता है सीरम या फिर आप ब्रोथ या फिर आपका सैलेड, ये सब चीज़ें आपकी आती हैं। टी विद क्रीम, हनी, ये सब आपके सॉफ्ट लाइट डाइट में आती हैं। ब्लैंड डाइट का मतलब होता है जो ईजिली डाइजेस्टेबल हो, वो आपको इरिटेशन ना कॉज करे जीआई ट्रैक में, उसमें रफेज कंटेंट क्या हो, लो हो। अब ब्लैंड डाइट क्या होती है, वो सिंपल डाइट होती है, उसमें आपका जो ऑयली स्पाइसी फूड होता है वो कम होता है। और ब्लैंड मतलब बहुत ही सिंपल सा होता है, जैसे कि आप कह सकते हैं ओट्स या बार्ले, वो ब्लैंड डाइट होती है, न्यूट्रिशन उसमें हाई होता है और कोई भी इरिटेशन कॉज करने का उसमें नहीं होता है। नेक्स्ट आपका टॉपिक है method of feeding. Method of feeding में आपके आते हैं दो टाइप्स, एक होता है इंटरनल, एक होता है आपका पैटर्नल। अगर मैं बात करूं इंटरनल की तो ये जीआई ट्रैक मतलब कि गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल ट्रैक तक जाता है और पैटर्नल में जो आपका वेन्स में जाता है। आपका इंटरनल में मतलब इंपॉर्टेंट है तीन, एक आपका है एनजी ट्यूब, एक आपका आएगा गैस्ट्रोटोमी, एक आएगा jejunostomy. Gastrostomy, jejunostomy, NG tube के बारे में मैं आपको बता देती हूँ। प्रोसीजर आप अपने आप से कवर अप करेंगे। अगर कोई भी प्रोसीजर में प्रॉब्लम होगी तो आप कमेंट बॉक्स में मेंशन करेंगे, प्रोसीजर को मैं सेपरेट वीडियो के थ्रू आपको प्रोवाइड करूँगी जिससे आप क्लियर कर सकते हैं अपने प्रोसीजर को, क्योंकि एक वीडियो में theory plus procedure cover up करना मुश्किल है, इसलिए इस वीडियो में सिर्फ और सिर्फ हम थ्योरी पे फोकस करेंगे। अगर मैं बात करूँ गैस्ट्रोटोमी मतलब कि क्या होता है, जो आपका स्टमक है, गैस्ट्रो का मतलब है स्टमक, टोमी का मतलब है कट, मतलब कि स्टमक में कट करेंगे और स्टमक कट करने के बाद में हम लोग को उसमें पाइप मतलब कि जैसे एनजी ट्यूब होता है ना, वैसे ट्यूब को फिट कर देंगे। फिट करने के बाद में डायरेक्ट फूडिंग उसमें करेंगे, मतलब कि जीआई ट्रैक का यूज़ हो रहा है ना, क्योंकि उसमें स्टमक आ रहा है इसीलिए इंटरनल में।
जेजुनोटोमी की अगर मैं बात करूँ तो जेजुनम, जेजुनम क्या होता है आपका एक पार्ट आता है स्मॉल इंटेस्टाइन का। सेम प्रोसेस गैस्ट्रो में आपका स्टमक है और जेजुनम में आपका क्या आ जाएगा, स्मॉल इंटेस्टाइन का जेजुनम। तो एक सिंपल सी डेफिनेशन मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिया कि क्या होता है। एनजी ट्यूब, उसको हम लोग कहते हैं नेजोगैस्ट्रिक, उसी को हम लोग ओरोगैस्ट्रिक भी कहते हैं, उसी को हम लोग राइल्स ट्यूब भी कहते हैं। एक ट्यूब होता है जो हम लोग नोज से इंसर्ट करते हैं, वो आपके स्टमक में प्लेसमेंट करता है। और हम लोगों को कोई भी मेडिकेशन या फिर कोई भी, अ, कोई भी फीड कराना होता है फूड में, जैसे कि दाल का पानी और चावल का पानी, जो भी एज प्रिस्क्रिप्शन रहता है वो हम लोग उसी से प्रोवाइड करते हैं पेशेंट को। और इसका भी एक प्रोसेस होता है। और एनजी ट्यूब फीडिंग बहुत इंपॉर्टेंट है, आप इसको अच्छे से पढ़िएगा। कोई भी डाउट हो कमेंट बॉक्स में मेंशन कर देगा। एनजी ट्यूब फीडिंग मैं आपको सेपरेटली ज़रूर प्रोवाइड करूंगी। नेक्स्ट है पेटर्नल। पेटर्नल में आता है टीपीएन, टोटल पेरेंटल न्यूट्रिशन। ये आपको वेन्स में होता है, इसको हम डिस्कस करेंगे डिटेल में। पेरेंटल न्यूट्रिशन में सबसे इंपॉर्टेंट आपका है टीपीएन, मतलब टोटल पेरेंटल न्यूट्रिशन। हम स्टार्ट करते हैं डेफिनेशन से। पेरेंटल न्यूट्रिशन एक स्टेराइल इंट्रावेनस सॉल्यूशन है जिसमें हम लोग protein, dextrose, fat, combination, electrolytes, vitamin, trace element और वाटर का यूज़ करते हैं। पीएन मतलब पेटर्नल न्यूट्रिशन हम लोग यूज़ करते हैं पेशेंट में चिल्ड्रन जो एडिक्वेट फीड नहीं कर सकते हैं ओरल या इंटरनल, मतलब कि जिसमें जीआई सिस्टम या फिर ओरल में कोई प्रॉब्लम है जिसमें हम लोग वो इंटरनल रूट नहीं यूज़ कर सकते, उनमें हम यूज़ करते हैं टीपीएन, मतलब कि पेरेंटल न्यूट्रिशन का। टीपीएन क्या है? टीपीएन एक बाईपास नॉर्मल वे है जो बॉडी को डाइजेस्ट फूड प्रोवाइड करता है स्टमक की जगह डायरेक्ट वेन्स में। ये ऑफ कोर्स ये बात है, सब न्यूट्रिएंट्स प्रोवाइड करते तो बॉडी को वो सारी जो, जो नॉर्मल एक्टिविटीज़ है उसे परफॉर्म करने में कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। क्यों? क्योंकि उसको उतना इनफ न्यूट्रिशन प्रोवाइड हो रहा है through our total parenteral nutrition. आप इस डायग्राम के थ्रू से समझ सकते हैं कि आप देख रहे हैं कि इसमें टीपीएन सॉल्यूशन है, इंट्रावेनस ट्यूबिंग है और जो आप वेन देख रहे हो वो वेन का नाम है सब क्लेविकन वेन. उस वेन में आप उस ट्यूब को फिल्टर मतलब क्या करेंगे, इंसर्ट करेंगे और उसी के थ्रू से आप टीपीएन जाएगा। ये टीपीएन कैथेटर हम लोग होता है, ऑफकोर्स ये बात आपने देखा होगा कभी भी हॉस्पिटल साइड में वो कैथेटर जो हम लोग यूज़ करते हैं आ, आ, लगाने के लिए, मेडिकेशन पर्पस के लिए या फिर आ, कोई भी इंसर्शन के लिए, तो हम लोग उसी कैथेटर को पहले कहाँ लगाएंगे, वेन में, सब क्लेविकल वेन में। वेन के बाद में उससे ट्यूबिंग जो आईवी ट्यूब जो होता है सेट उसको करेंगे, उसमें टीपीएन सॉल्यूशन होगा। इस तरीके से आप प्रोवाइड करेंगे। अगर आपको टीपीएन ना समझ में आए तो आपको टेंशन की कोई बात नहीं, ये टीपीएन आप डिटेल में पढ़ेंगे न्यूट्रिशन में। न्यूट्रिशन में टीपीएन बहुत ही अच्छे से एक्सप्लेन कर रहा है। आपको अगर कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट बॉक्स में मेंशन कर दीजिएगा, लेकिन डिटेल में टीपीएन आपका कवर अप हो जाएगा न्यूट्रिशन में।
नेक्स्ट है कार्बो, कुछ पॉइंट्स है टीपीएन में इंपॉर्टेंट, हम उनको डिस्कस कर लेते हैं। Carbohydrate provides calories to the body. आपको पता है जो टीपीएन है उसमें कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, फैट, ये तीनों हमारे मेजर पॉइंट्स होते हैं, मतलब कि ये मेजर न्यूट्रिएंट्स होते हैं। आपको कार्बोहाइड्रेट का फंक्शन पता है, आपको प्रोटीन का फंक्शन पता है, आपको फैट का फंक्शन पता है, तो उसको डिटेल में बताने की मुझे कोई ज़रूरत नहीं है। अगर आपको कोई डाउट हो तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर मेंशन करिएगा। मेजर न्यूट्रिएंट्स में आपके क्या क्या रहते हैं? कार्बोहाइड्रेट रहता है, प्रोटीन रहता है, फैट रहता है। और माइनर में आपको क्या मिलेगा? विटामिन्स मिलेंगे, आपको इलेक्ट्रोलाइट्स मिलेंगे और वाटर मिलेगा। ये बॉडी के लिए इसेंशियल है लेकिन थोड़ा माइनर फॉर्म में है। रोल क्या है? अगर मैं बात करूँ role of profession, professionals in TPN, तो प्रोफेशनल्स का क्या रोल है, मेडिकल का क्या रोल है, नर्सिंग का क्या रोल है, dietitian, pharmacy and clinical nutrition team. ये पॉइंट आपका इंपॉर्टेंट है, ये पॉइंट आपको न्यूट्रिशन की बुक में नहीं मिलेगा। सबसे पहले मेडिकल, पेशेंट को एसेस करना, पेशेंट का फ्लूइड बैलेंस को एसेस करना, उसके डाइटिशियन से बात करना, उसको प्रोवाइड करना है कि नहीं, उसको प्रिस्क्रिप्शन देना पेरेंटल न्यूट्रिशन का, ये सारा काम एक मेडिकल प्रोफेशन का है। नर्सिंग का क्या है? पेशेंट को सबसे पहले असेस करना और आउटपुट और इनटेक चार्ट का मेंटेन करना, फ्लूइड बैलेंस का, उसका वेट चेक करना, प्रिस्क्रिप्शन चेक करना कि उसको पेरेंटल न्यूट्रिशन है कि नहीं है, उसके बाद पेशेंट को इंश्योर करना, पेशेंट को प्रोवाइड करना, ये सारी चीज़ आती है नर्सिंग की। डाइटिशियन की क्या, वो असेस करेंगे पेशेंट की कंडीशन को, प्रोवाइड करेंगे एनर्जी को, और वो ही बताएँगे कि कितने मेजर और कितने माइनर न्यूट्रिएंट्स आपको देने हैं। फार्मेसी का क्या है, वो चेक करते हैं, ऑर्डर मैन्युफैक्चरिंग चेक करते हैं और डिस्पेंसिंग चेक करते हैं। जो क्लिनिकल न्यूट्रिशन टीम है वो क्या चेक करती है, वो नर्स कोऑर्डिनेशन, डाइटिशियन, ये सबके कोऑर्डिनेशन को असेस करती है, पेशेंट के फ्लूइड बैलेंस चार्ट को मेंटेन करती है, डाइटिशियन के एडवाइस को देखती है, पीएन मतलब कि पेरेंटल न्यूट्रिशन की ऑर्डरिंग प्रिस्क्रिप्शन को देखती है, स्पेशल सर्कमस्टांसेस को देखती है, ओवर अचीविंग न्यूट्रिशनल प्लान और कंसल्टेशन बेस्ड एडवाइस को भी क्या करती है, चेक करती है, असेस करती है। ये है कुछ रोल्स जो प्रोफेशनल्स और टीपीएन में यूज होते हैं। टीपीएन मतलब टोटल पेरेंटल न्यूट्रिशन में। नेक्स्ट है side effects of TPN. Most common side effects है पेरेंटल न्यूट्रिशन के mouth sores, poor night vision, skin changes. Patient should speak with their doctors if these conditions do not go away. Other less common side effects क्या हैं, जैसे कि चेंज इन हार्ट बीट। क्यों हार्ट बीट में चेंज आ रहा है? क्योंकि जो आप देख रहे हो जो सब क्लेविकल वेन है वो आपके सुपीरियर वेना कावा और आपके राइट इनोमिनेट वेन से अटैच होती है। Confusion, seizures, difficulty breathing, fast weight gain या फिर बहुत ही ज़्यादा वेट लॉस, फटीग, फीवर और चिल्स, इंक्रीज यूरिनेशन, ये कुछ साइड इफेक्ट्स है टीपीएन के। कोई भी प्रोसीजर होता है उसका एडवांटेज होता है, साथ ही साथ उसका डिसएडवांटेज भी होता है।
बस आज की वीडियो के लिए इतना ही। हम लोगों ने unit four nutritional needs complete कर लिया है। प्रोसीजर को नहीं कंप्लीट करा क्योंकि मेन फोकस हमारा थ्योरी पे था। प्रोसीजर जो आपका प्रैक्टिकल पोर्शन वो आप अपने आप से खुद से कवर अप करेंगे। अगर आपको कोई भी डाउट हो ना प्रोसीजर समझ में आए तो आप कमेंट बॉक्स में मेंशन करिएगा। मैं सेपरेट वीडियो प्रोसीजर की आपके साथ प्रोवाइड करूँ जिससे आप ईजिली अपने प्रैक्टिकल और प्रोसीजर को कंटिन्यू कर सकते हैं। और कोई डाउट हो यूनिट फोर या फाउंडेशन ऑफ Nursing से related, so please mention in our comment box. Like the video, share the video, subscribe to the channel. Thank you.
हो गया।